क्या दोस्तों आपको पता है किस राज्य की सरकार ने विधान परिषद के गठन को मंजूरी दे दी? हाल ही में केरल के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ किसने ली? आयकर विभाग कब से अपना नया ई फाइलिंग पोर्टल लॉन्च करेगा? ऐसे ही तेरह बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का बोले तो 21 मई 2021 का Current Affairs का वीडियो तैयार किया है। क्वालिटी की दृष्टि से बेस्ट है यह वीडियो, आप लास्ट तक देखें। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। चलिए बिना वक्त गवाए हम स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। निम्न में से किस राज्य की सरकार ने विधान परिषद के गठन को मंजूरी दे दी? तो यहाँ चार ऑप्शन है, इनमें से दोस्तों तीन राज्यों में ऑलरेडी विधान परिषद है, लेकिन पश्चिम बंगाल में विधान परिषद नहीं है और इसीलिए पश्चिम बंगाल की सरकार ने विधान परिषद के गठन को मंजूरी दे दी है। और यहाँ मैप में देखिए कि हमारे यह महाराष्ट्र, यहाँ पर कर्नाटक, यहाँ पर तेलंगाना, इन तीनों राज्यों में ऑलरेडी विधान परिषद है, लेकिन अब पश्चिम बंगाल में भी विधान परिषद का गठन किया जाएगा। तो दोस्तों मैप के जरिए आपको समझने में काफी आसानी हो, इसीलिए मैंने आपके सामने यह मैप रखा है। लेकिन मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन तो यह बन सकता है, वर्तमान में कौन-कौन से राज्य में विधान परिषद है? तो यहाँ मैप में देखिए, वर्तमान में यह उत्तर प्रदेश, बिहार, यहाँ पर महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, यानी कि छह राज्यों में विधान परिषद है। जी हाँ, जम्मू कश्मीर में भी पहले विधान परिषद थी, लेकिन जब से नए केंद्र शासित प्रदेश के रूप में यह जम्मू कश्मीर को लद्दाख एवं जम्मू कश्मीर में विभाजित कर दिया गया है, तब से यहाँ विधान परिषद नहीं है। और अब विधान परिषद का गठन होने जा रहा है पश्चिम बंगाल में। तो कितने राज्यों में विधान परिषद हो जाएगी? तो यहाँ आप काउंट कर सकते हैं, सात राज्यों में विधान परिषद हो जाएगी। तो आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना, महाराष्ट्र, बिहार और उत्तर प्रदेश में वर्तमान में विधान परिषद है। और पश्चिम बंगाल में द्विसदनीय विधायिका को कब समाप्त कर दिया गया था? जी हाँ, पश्चिम बंगाल में पहले विधान परिषद थी, लेकिन उन्नीस सौ उनहत्तर में संयुक्त मोर्चा सरकार द्वारा विधायिका के यह द्वितीय सदन यानी कि विधान परिषद को समाप्त कर दिया गया था। और आगे मैं आपको बताऊं तो राज्य विधान परिषद के बारे में भी हमको पता होना चाहिए कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में विधान परिषद का जिक्र कहां पर किया गया है। सबसे पहले तो जान लो कि जिस तरह हमारे केंद्रीय सरकार में जैसे राज्यसभा और लोकसभा द्विसदन होते हैं, इसी तरह राज्य में राज्य विधान परिषद और राज्य विधान मंडल होते हैं। और इनमें से दोस्तों राज्य विधान परिषद राज्य विधान मंडल का उच्च सदन होता है। और राज्य विधान परिषद भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत स्थापित किया गया है? तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल एक सौ उनहत्तर में राज्य विधान परिषद के बारे में प्रावधान किया गया है। तो यह आर्टिकल नंबर भी आपको याद रख लेना चाहिए। और राज्य विधान परिषद का आकार राज्य विधानसभा के सदस्यों के एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकता। दोस्तों यह भी याद रख लीजिए कि किसी भी राज्य में विधान परिषद का गठन किया जाए तो राज्य विधानसभा के सदस्यों के एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकता। और भारतीय संसद किसी राज्य की राज्य विधान परिषद का गठन या समापन कर सकती है यदि उस राज्य की विधायिका विशेष बहुमत के साथ उसके लिए एक प्रस्ताव पारित करके दोस्तों हमारी संसद को देती है, तो हमारे संसद द्वारा वहां पर विधान परिषद का गठन किया जाता है। इसी तरह का प्रावधान हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है। और इसी तरह दोस्तों हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखता हूं। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, भारतीय नौसेना ने किस डिस्ट्रॉयर को डीकमीशन किया? इमेज में आप देख सकते हैं भारतीय नौसेना ने INS Rajput नामक डिस्ट्रॉयर को डीकमीशन किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D INS Rajput. INS Rajput को डीकमीशन कब किया गया? दोस्तों आज ही 21 मई 2021 को INS Rajput को डीकमीशन किया जा रहा है। और INS Rajput को कमीशन कब किया गया था? 4 मई 1980 को INS Rajput को कमीशन किया गया था। यानी कि हमारे भारतीय नौसेना में तकरीबन 41 वर्षों तक INS Rajput ने सेवाएं दी है। तो यह क्वेश्चन भी बन सकता है कि इस डिस्ट्रॉयर ने कितने साल तक भारतीय नौसेना में अपनी सेवाएं दी? 41 साल तक INS Rajput ने भारतीय नौसेना में सेवाएं दी है। और भी क्वेश्चन बन सकते हैं, INS Rajput का निर्माण किसने किया था? INS Rajput का निर्माण सोवियत संघ यानी कि बोले तो रूस देश ने किया था। और INS Rajput को डीकमीशन कहां किया गया? तो याद रख लो, नेवल डॉकयार्ड विशाखापत्तनम में एक छोटे से समारोह में INS Rajput को डीकमीशन किया गया है। कोविड 19 के कारण दोस्तों एक सिंपल सा समारोह आयोजित किया गया है। और INS Rajput का आदर्श वाक्य क्या था? तो याद रख लो, राज करेगा राजपूत। मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, INS Rajput का आदर्श वाक्य क्या है? राज करेगा Rajput, INS Rajput. Clear? Okay. तीसरा क्वेश्चन, चक्रवाती तूफान तौकते के कारण जान गंवाने वालों के आश्रितों को 4 लाख रुपए अनुग्रह राशि देने की घोषणा किसने की? हाल ही में इस साल का पहला चक्रवात तौकते जो केरल से आगे बढ़ते हुए कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र और आखिर में गुजरात में लैंडफॉल किया और चक्रवाती तूफान के कारण जान गंवाने वाले आश्रितों को चार लाख रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा गुजरात के चीफ मिनिस्टर विजय भाई रूपाणी ने की। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए विजय भाई रूपाणी। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय भाई रूपाणी ने चक्रवाती तूफान तौकते, कहीं पर ताउते लिखा है, कहीं पर तौकते लिखा है, नाम रखा है म्यांमार देश ने। तो तौकते के कारण जान गंवाने वालों के आश्रितों को चार लाख रुपए अनुग्रह राशि देने की घोषणा की और घायलों को भी पचास पचास हजार रुपये सहायता की घोषणा गुजरात सरकार ने की है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है विजय भाई रूपाणी। और बात करते हैं गुजरात की, तो गुजरात के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? श्री डॉक्टर जीवराज नारायण मेहता जी गुजरात के पहले चीफ मिनिस्टर। गुजरात के वर्तमान चीफ मिनिस्टर कौन है? श्री विजय भाई रूपाणी। और गुजरात के पहले राज्यपाल कौन थे? श्री मेहंदी नवाज जंग। और गुजरात के वर्तमान राज्यपाल कौन है? श्री आचार्य देवव्रत जी। और गुजरात का राजकीय पशु है एशियाटिक लायन। और गुजरात का राजकीय फूल है मैरीगोल्ड, बोले तो गलगोटा, इमेज में आप देख सकते हैं। और गुजरात का राजकीय पेड़ है आम, और आम के रसीले फल बाजार में है, यानी कि आम आप खाना चाहते हैं तो गुजरात में जूनागढ़ में आप आ सकते हैं, क्योंकि गुजरात में जूनागढ़ में जो केसर आम है इसे जीआई टैग भी दिया गया है। चलिए चौथा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। केरल के नए मंत्रिमंडल का शपथ समारोह कहां आयोजित किया गया? केरल के नए चीफ मिनिस्टर के रूप में शपथ ली है पिनराई विजयन ने। और केरल के नए मंत्रिमंडल का शपथ समारोह केरल की कैपिटल तिरुवनंतपुरम में आयोजित किया गया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी तिरुवनंतपुरम। और यहाँ मैप में देख सकते हैं दक्षिण में स्थित यह केरल राज्य और केरल के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं पिनराई विजयन। इमेज में आप देख सकते हैं पिनराई विजयन को पद एवं गोपनीयता की शपथ किसने दिलाई है? केरल के वर्तमान राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान ने पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। तो दो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, केरल के लगातार दूसरी बार मुख्यमंत्री कौन बने? पिनराई विजयन। पिनराई विजयन को मुख्यमंत्री पद की शपथ किसने दिलाई? राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान ने मुख्यमंत्री पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई है पिनराई विजयन को। और केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान ने तिरुवनंतपुरम के सेंट्रल स्टेडियम में यह समारोह कहां आयोजित किया गया? सेंट्रल स्टेडियम में। सेंट्रल स्टेडियम में 21 सदस्यों वाले मंत्रिमंडल को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। और सबसे पहले शपथ किसने ली? केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने सबसे पहले शपथ ली। और दोस्तों आगे बात करें तो हमारे यह पिनराई विजयन किस पार्टी के नेता है? वाम मोर्चा पार्टी के नेता है।
सत्ताधारी वाम मोर्चा ने पिछले चार दशक का रिकॉर्ड तोड़ते हुए लगातार दूसरी बार राज्य में सत्ता हासिल की है। और यहाँ हम बात करते हैं केरल राज्य की। तो केरल राज्य की बेसिक इंफॉर्मेशन मैंने आपको कई बार बताई, आज कुछ नया सीख ले तो देखो, केरल 3000 वर्ष ईसा पूर्व से भारत से मसाले का प्रमुख निर्यातक है और केरल में मसालों के बड़े-बड़े बाग है, इसीलिए केरल राज्य को मसालों का बगीचा भी कहा जाता है। तो यह फैक्ट याद रख लीजिए कि मसालों का बगीचा किसको कहा जाता है? केरल राज्य को। और केरल को स्पाइस कोस्ट ऑफ इंडिया के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि जो भी विदेशी लोगों का आगमन हुआ वो केरल से ही हुआ है। आपने राजा जामोरिन के बारे में सुना होगा, सही है ना? और इसीलिए केरल को स्पाइस कोस्ट ऑफ इंडिया के रूप में भी जाना जाता है। और जब केरल की बात करें तो हम भगवान अयप्पा को क्यों न याद करें, क्योंकि सबरीमाला मंदिर केरल का सबसे प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है। इमेज में आप देख सकते हैं। और सबरीमाला भगवान अयप्पा का मंदिर है और हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक सबरीमाला विवाद रहा था, आपने सुना होगा, पढ़ा होगा। ओके। और केरल पर्यटन विभाग केरल को भगवान का अपना देश कहता है। क्या? केरल पर्यटन विभाग केरल को भगवान का अपना देश कहता है। और नेशनल जियोग्राफिक ने केरल को दुनिया के 10 स्वर्गों में शुमार किया है। और केरल का महत्वपूर्ण त्योहार है ओणम। इमेज में आप देख सकते हैं दोस्तों, फूलों की रंगोली बिछाई जाती है ओणम के त्योहार पर। इमेज में आप देख सकते हैं यह है ओणम का त्योहार और केरल का यह सबसे महत्वपूर्ण त्योहार भी है। पांचवा क्वेश्चन, आकलन वर्ष 2021-22 के लिए व्यक्तिगत आयकर रिटर्न भरने की तिथि बढ़ाकर कब तक कर दी गई है? हमारे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने वर्ष 2021-22 के लिए व्यक्तिगत आयकर रिटर्न भरने की तिथि बढ़ाकर कर दी है 30 सितंबर। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, 30 सितंबर तक आप व्यक्तिगत आयकर रिटर्न सबमिट कर सकते हैं। तो सरकार ने आकलन वर्ष 2021-22 के लिए व्यक्तिगत आयकर रिटर्न भरने की तिथि 31 जुलाई से बढ़ाकर 30 सितंबर 2021 कर दी है। और वित्त मंत्रालय ने कहा है कि यह फैसला कोविड महामारी के मद्देनजर लिया गया है, यानी कि आपका भी व्यक्तिगत आयकर रिटर्न सबमिट करना बाकी है तो 30 सितंबर 2021 तक सबमिट कर सकते हैं। और यहां हम बात करें आयकर की, तो आयकर क्या है? यह प्रत्येक व्यक्ति की आय पर भारत सरकार द्वारा लगाया जाने वाला एक कर है, इसे बोलते हैं आयकर।
आयकर रिटर्न किसे भरना है? अगर आपको नौकरी, कारोबार या पेशे से इनकम टैक्स छूट की सीमा से अधिक आमदनी होती है तो आपके लिए आयकर रिटर्न भरना जरूरी है। यानी कि वर्तमान में क्राइटेरिया है पांच लाख रुपए। आपकी आमदनी पांच लाख रुपए से अधिक है तो आपको इनकम टैक्स रिटर्न सबमिट करना चाहिए। एक साल में आपकी आमदनी पांच लाख रुपए से अधिक है तो। छठा क्वेश्चन, हाल ही में सेमी क्वांटिटेटिव इलेक्ट्रोकेमिकल एलाइजा किसने विकसित किया है? इमेज में आप देख सकते हैं, यह है सेमी क्वांटिटेटिव इलेक्ट्रोकेमिकल एलाइजा। इसको एक स्टार्टअप पथ शोध ने विकसित किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है पथ शोध ने यह उपकरण विकसित किया है। तो कोविड 19 के वायरस का पता लगाने के लिए बेंगलुरु स्थित भारतीय विज्ञान संस्थान में society for innovation and development के लिए एक स्टार्टअप पथ शोध ने अपनी तरह का पहला सेमी क्वांटिटेटिव इलेक्ट्रोकेमिकल एलाइजा विकसित किया है। तो दोस्तों, यह स्टार्टअप का नाम है पाथ शोध। आपको स्टार्टअप का नाम नहीं भूलना है। और आगे मैं आपको बताऊं तो पथ शोध स्टार्टअप द्वारा तैयार किए गए उपकरण को एस और भारत को पेटेंट प्राप्त हुआ है और इस साधन से टेस्ट रिजल्ट को तुरंत पर्दे पर देखा जा सकता है और इस साधन में एक लाख से ज्यादा टेस्ट रिजल्ट की जानकारी संभाली जा सकती है। यानी कि एक लाख से अधिक कोविड 19 टेस्ट के रिजल्ट आप इस उपकरण में सेव कर सकते हैं। और इसमें टच स्क्रीन की सुविधा है, रिचार्जेबल बैटरी है, ब्लूटूथ की सुविधा है, स्मार्टफोन से जोड़ा जा सकता है, क्लाउड स्टोरेज की व्यवस्था है और इस साधन से जानकारी को आधार संख्या से जोड़ा जा सकता है और आरोग्य सेतु मोबाइल ऐप में रवाना भी किया जा सकता है। यानी कि यह उपकरण विकसित किया है पाथ शोध नामक स्टार्टअप ने। ओके, और आगे बात करते हैं सातवें क्वेश्चन की। जगन्नाथ पहाड़िया निम्न में से किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? इमेज में आप देख सकते हैं जगन्नाथ पहाड़िया राजस्थान राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे। कोविड 19 के कारण हाल ही में निधन हो गया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है जगन्नाथ पहाड़िया बोले तो राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री। और जगन्नाथ पहाड़िया का जन्म कब और कहां हुआ था? 15 जनवरी 1932 को राजस्थान के भरतपुर जिले के भूसावर गांव में जगन्नाथ पहाड़िया का जन्म हुआ। वह 6 जून 1980 से 14 जुलाई 1981 तक राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे थे। और जगन्नाथ पहाड़िया ने दो राज्यों के राज्यपाल के रूप में भी सेवाएं दी थी। वो राज्य कौन-कौन से? हरियाणा एवं बिहार। तो राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री और बिहार तथा हरियाणा के पूर्व राज्यपाल जगन्नाथ पहाड़िया का कोविड 19 के कारण निधन हो गया है। वे 89 वर्ष के थे। और यहाँ हम बात करते हैं राजस्थान राज्य के। तो राजस्थान के बारे में आज कुछ नए फैक्टर लेकर आया हूँ। राजस्थान के लगभग हर शहर को रंगों के नाम से जाना जाता है।
जैसा कि हम जानते हैं कि जयपुर को हम पिंक सिटी के नाम से जानते हैं, तो उदयपुर शहर को सफेद सिटी यानी कि व्हाइट सिटी के नाम से जानते हैं। तो अब याद रख लो, जोधपुर जिसे नीला शहर कहा जाता है, यहाँ मैप में देख सकते हैं द ब्लू सिटी किसे कहा जाता है? जोधपुर को। और झालावाड़ को बैंगनी शहर कहा जाता है, यहाँ मैप में देख सकते हैं यह है झालावाड़ शहर। झालावाड़ शहर को बैंगनी शहर कहा जाता है। और जैसलमेर भारत का तीसरा सबसे बड़ा जिला है। तो मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि भारत का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? और थार रेगिस्तान, वो भी भारत देश का सबसे बड़ा रेगिस्तान है और वो भी राजस्थान राज्य में स्थित है। और लूनी नदी भारत की एकमात्र खारी नदी है जो थार रेगिस्तान से गुजरती है और गुजरात में कच्छ के रेगिस्तान में समाप्त होती है। तो यह लूनी नदी के बारे में भी आप याद रख लीजिए कि भारत की एकमात्र खारी नदी है जो थार रेगिस्तान से गुजरती है और गुजरात के कच्छ के रेगिस्तान में समाप्त हो जाती है। मैप में आप इमेज में देख सकते हैं लूनी नदी को। आठवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। हाल ही में डॉक्टर तरन्नुम रियाज का निधन हो गया, वे कौन थी? इमेज में आप देख सकते हैं डॉक्टर तरन्नुम रियाज एक जानी मानी उर्दू उपन्यासकार थी जिसका हाल ही में कोविड 19 के कारण निधन हो गया है। और तरन्नुम रियाज सार्क साहित्य पुरस्कार विजेता एवं आकाशवाणी की पूर्व उर्दू समाचार वाचक भी थी। तो देखो, आकाशवाणी की पूर्व उर्दू समाचार वाचक और 2014 में सार्क साहित्य पुरस्कार से सम्मानित डॉक्टर तरन्नुम रियाज का नई दिल्ली में निधन हो गया। वे उनसठ वर्ष के थे। और डॉक्टर तरन्नुम रियाज के बारे में मैं आपको आगे बताऊं तो कोविड संक्रमित होने के बाद उन्हें एक अस्पताल में भर्ती कराया गया था। वे एक जानी मानी उर्दू उपन्यासकार, लघु कथा लेखक, आलोचक और कवयित्री थी। इमेज में आप देख सकते हैं डॉक्टर तरन्नुम रियाज और यहाँ पर क्या लिखा है, घर जन्नत और घर ही दुनिया, यह स्पष्ट रूप से मानती थी तरन्नुम रियाज, जिसका हाल ही में कोविड 19 के कारण उनसठ साल की आयु में निधन हो गया है। नौवां क्वेश्चन, भारतीय खेल प्राधिकरण ने खिलाड़ियों को कितने रुपए का बीमा कवर प्रदान करने की घोषणा की है? हमारे स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने खिलाड़ियों को पांच लाख रुपए का बीमा कवर प्रदान करने की घोषणा की है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए पांच लाख। भारतीय खेल प्राधिकरण यानी कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने इस वर्ष से तेरह हजार से अधिक खिलाड़ियों, कोच और सहायक कर्मचारियों को चिकित्सा तथा दुर्घटना बीमा प्रदान करने की घोषणा की है। और घोषणा कौन सी की है तो देखो, साई सेंटर ऑफ एक्सीलेंस यानी कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के सभी राष्ट्रीय शिविरों तथा खेलो इंडिया में भाग लेने वाले तथा जूनियर शिविरों में प्रशिक्षण करने वाले सभी खिलाड़ियों को पांच लाख रुपए का बीमा कवर प्रदान किया जाएगा और खिलाड़ियों की दुर्घटना या मृत्यु होने पर 25 लाख रुपए भी दिए जाएंगे। तो यह बात कही है हमारे स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने। दसवां क्वेश्चन, आयकर विभाग कब से नया ई फाइलिंग पोर्टल जारी करेगा? हमारा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट 7 जून से अपना नया ई फाइलिंग पोर्टल जारी करेगा। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 7 जून। और आयकर डिपार्टमेंट के बारे में एक क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही बताया, लेकिन कुछ नए क्वेश्चन की चर्चा कर ले। नया ई फाइलिंग पोर्टल का नाम क्या है? W W W dot income tax dot G O V dot in यह नया ई फाइलिंग पोर्टल का नाम है। और नया ई फाइलिंग पोर्टल किसका स्थान लेगा? तो मौजूदा portal W W W dot income tax India e filing dot G O V dot in का स्थान लेगा। और यह नया पोर्टल लॉन्च करने का उद्देश्य क्या है? करदाताओं को आधुनिक और सुविधाजनक अनुभव प्रदान करने हेतु यह नया ई फाइलिंग पोर्टल लॉन्च किया जा रहा है। कब? 7 जून को। और पोर्टल को आयकर रिटर्न की प्रक्रिया जल्द संपन्न कर तुरंत रिफंड जारी करने के लिए तैयार किया गया है। यानी कि जो भी व्यक्ति का रिफंड देना होता है तो तुरंत इस पोर्टल के जरिए रिफंड किया जाएगा। और आयकर दाताओं की मदद के लिए नया कॉल सेंटर भी स्थापित किया गया है और पोर्टल के सभी प्रमुख फंक्शन भी उपलब्ध करवा दिए गए हैं। और अब बात करते हैं ग्यारहवें क्वेश्चन की। हाल ही में Supercomputer Simorgh का अनावरण किसने किया? Supercomputer Simorgh का अनावरण ईरान देश ने किया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, ईरान देश। ईरान ने अपने अब तक के सबसे शक्तिशाली Supercomputer Simorgh का अनावरण किया है, जिसे तेहरान के अमीर कबीर प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, क्या अमीर कबीर टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी द्वारा घरेलू रूप से विकसित किया गया है। इमेज में आप देख सकते हैं बहुत सी यूनिवर्सिटी ऐसी होती है जिसके जो गेट होते हैं वो काफी आकर्षक होते हैं। तो यहाँ इमेज में देख सकते हैं अमीर कबीर प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय का आकर्षक गेट यानी कि प्रवेश द्वार। और इस कंप्यूटर का नाम रखा गया है सीमोर्ग। सीमोर्ग क्या है? एक फारसी पक्षी का नाम है। तो ईरान ने अपने इस सुपर कंप्यूटर का नाम एक पौराणिक फारसी पक्षी सीमोर्ग के नाम पर रखा है। इस कंप्यूटर में वर्तमान में 0.56 पेटाफ्लॉप की प्रदर्शन क्षमता मौजूद है। वहीं आगामी दो माह में इसकी क्षमता बढ़ाकर एक पेटाफ्लॉप कर दी जाएगी। और सीमोर्ग सुपर कंप्यूटर विकास के अगले चरण में 10 पेटाफ्लॉप की क्षमता तक पहुंच सकेगा। इस सुपर कंप्यूटर का उद्देश्य क्या है? ईरानी कंपनियों को एक विश्वसनीय डिजिटल बुनियादी अवसंरचना प्रदान करना इस सुपर कंप्यूटर का मेन पर्पज है। और अब बात करते हैं बारहवें क्वेश्चन की। मणिपुर के मुख्यमंत्री ने मम्मा मार्केट का शुभारंभ किस उद्देश्य से किया है? मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने मम्मा मार्केट नामक एक मोबाइल एप्लीकेशन का शुभारंभ ताजी सब्जियों की होम डिलीवरी करने के लिए किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, ताजी सब्जियों की होम डिलीवरी के लिए मम्मा मार्केट का शुभारंभ किया गया है। इमेज में आप देख सकते हैं मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने यह मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की।
तो मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने ताजी सब्जियों की होम डिलीवरी करने के लिए एक smartphone application Manipur organic mission agency, क्या मणिपुर ऑर्गेनिक मिशन एजेंसी, जिसे शॉर्ट में हम मोम्मा कह सकते हैं, तो मोम्मा मार्केट लॉन्च किया है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि लोगों को कोविड 19 प्रेरित कर्फ्यू के दौरान उनके घर पर ताजी सब्जियां मिले। कोविड 19 की महामारी में दोस्तों घर पर रहकर ही कोई भी व्यक्ति ताजी सब्जियां मंगवा सकता है मम्मा मार्केट के जरिए। और पूरी चेन क्या है तो देखो, मम्मा के साथ काम करने वाली किसान उत्पादक कंपनियां विभिन्न खेतों से सब्जियों की कटाई करेंगी, फिर इसे संजेन थोंग और अन्य स्थानों में विभागों के परिसर में कोल्ड स्टोरेज और गोदामों में ले जाया जाएगा। अंत में उपभोक्ता के मम्मा मार्केट ऑर्डर को उनके दरवाजे पर भेज दिया जाएगा। तो पूरी चेन आपको समझ में आ गई कि सबसे पहले किसान उत्पादक कंपनियां खेतों में से ताजी सब्जियों की कटाई करेंगे और वो कोल्ड स्टोरेज तक पहुंचाएंगे और कोल्ड स्टोरेज में से मम्मा मार्केट ऑर्डर के द्वारा जो भी व्यक्ति ने ऑनलाइन ताजी सब्जियां मंगवाई है तो उनके दरवाजे पर पहुंचा दी जाएगी मम्मा मार्केट के जरिए। और अब लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में राजेंद्र सिंह जडेजा का निधन हो गया, वे कौन थे? इमेज में आप देख सकते हैं राजेंद्र सिंह जडेजा हमारे भारत देश के एक पूर्व क्रिकेटर थे जिसका हाल ही में कोविड 19 के कारण निधन हो गया है। और हमने एक डायलॉग सुना है कि मुच्छे हो तो नत्थू लाल के जैसे, तो राजेंद्र सिंह जडेजा अपनी मूछों के कारण भी फेमस थे हमारे क्रिकेट जगत में। और उनके जीवन की बात करें तो सौराष्ट्र के पूर्व तेज गेंदबाज और बीसीसीआई रेफरी राजेंद्र सिंह जडेजा का कोविड 19 के कारण निधन हो गया है। वह बेहतरीन दाएं हाथ के मध्यम तेज गेंदबाजों में से एक थे और एक उल्लेखनीय ऑलराउंडर थे। और उनके क्रिकेट करियर की बात करें तो राजेंद्र सिंह जडेजा ने 50 प्रथम श्रेणी मैच और 11 लिस्ट ए गेम खेले, जिसमें क्रमशः 134 और 14 विकेट भी चटकाए। उन्होंने प्रथम श्रेणी मैच में 1536 रन और लिस्ट ए क्रिकेट में 104 रन बनाए थे। यानी कि राजेंद्र सिंह जडेजा एक भारत के पूर्व क्रिकेटर थे जिसका हाल ही में निधन हो गया है। और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। वैज्ञानिकों को चार पैरों वाली दुनिया की सबसे बूढ़ी मछली कहाँ मिली? इमेज में आप देख सकते हैं वैज्ञानिकों को दुनिया की सबसे बूढ़ी मछली मिली है मेडागास्कर के वेस्ट इंडियन ओशन से। तकरीबन 42 करोड़ साल पहले हमारी पृथ्वी पर जब डायनासोर हुआ करते थे तो उस काल की यह मछली की प्रजाति है, लेकिन हाल ही में इस प्रजाति को जिंदा खोजा गया है। कहां पर? मेडागास्कर के वेस्ट इंडियन ओशन से। इसका मतलब यह नहीं कि यह मछली की उम्र 42 करोड़ साल है, लेकिन इस मछली की प्रजाति बयालीस करोड़ साल पुरानी है। तो यह करेक्शन कर लीजिएगा। लगभग सभी दोस्तों ने इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर दिया है। इनमें से कुछ फ्रेंड के नाम लेना चाहूंगा तो वो है Chaudhary Prateek, Gopal Makwana, Ankita special, S M Rathod, Chavda Pooja, F A Qureshi. इन सभी दोस्तों ने इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर दिया है। हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है जिन्होंने इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल में बताया, वो है आरती मकवाना, मीरा रावलिया, सेनवा संजय भाई ने इस क्वेश्चन के बारे में बहुत ही डिटेल में बताया। Thank you so much. Divyesh Gosai, आपका आंसर भी बिल्कुल सही है। हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है वो है आकाश अनुपम। आकाश अनुपम जी ने भी इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल में लिखा है। Thank you so much. और learning retail marketing Mukesh Kumar नामक कोई सब्सक्राइबर फ्रेंड है, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का राजकोट गुजरात जसदन बरवाला से सही आंसर भेजा है। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ए रहा स्क्रीन पर। निम्न में से किस देश के वैज्ञानिकों ने एक नई कोविड नाइन्टीन लार परीक्षण विधि का आविष्कार किया है? दोस्तों, हाल ही में एक देश के वैज्ञानिकों की टीम ने नई कोविड नाइन्टीन लार परीक्षण विधि का आविष्कार किया है। सही ऑप्शन आप चुनिए और आंसर दीजिए नीचे कमेंट बॉक्स में। और आज का वीडियो आपको वाकई में अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तो आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। बस छोटी सी उम्मीद के साथ वीडियो खत्म करते हैं, फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।